गिग्रम संबद देदर अशी साल पदो महिना को बाईश गते शुक्रवार को दिन में अविवादन अद्देत पड़े पल्राम दिसे शल्षति वाट शुद्रा तेसलाई वन्यकोच जसले चित्त लाई साच बुद्धी गरिये कोँच इस्तो बन्यकोच मांडुक्य उपनिशतना इस्तो बन्यकोच गौंड पाध रिशिवाद उसले चित्त लाई साच बुद्धी गरिये कोँच उसलाई शुद्रा भने रेसरी भन्यकोच बानी शुद्र कुरूत में रहने की अथवा आत्म चाहितन्या रूपले रहने यो हामरो नेड़े यो अश्टावक्र गुरूले बन्न होंच विषयलाइ बिख जले विषयलाइ साथ मानी एको होंच अश्टोलाइ बिख बने रहे शरी बन्न होंच प्रगंडग्यारी अश्टावक्र गुरूले रा परमात्मा स्री किष्ण ले बन्न हों जाग्रत अवस्था जो यो शाच्व बुद्धी मानी इंच वाने त्यों बिख बने रा जान बन्न होंच बुद्धावशे लाइ जाले शाच्व बुद्धी गरिंच उसलाइ सास्त्र ले बिख बने रा बन्न होंच जाले यो शाच्व बुद्धी गरिंच उसलाइ जाले द्रिश्य मा साच्व बुद्धी वहिना द्रस्टा मा साच्व बुद्धी गरिंच उसलाइ परमात्मा स्री किष्णा नित्य बन्न होंच द्रिश्य मा साच्व बुद्धी गरिंच उसलाइ द्रिश्चे लाई जानने वाला द्रस्टा साक्षी आत्म चाहितन्य लाई आफुबद्धी गरी रहनो आउसदियो बन्नो परमात्मा स्रिक्रिष्ण लाई उन्हाले गीतामा तेरा अध्यायमा छेत्र लाई नलिनू छेत्र ग्यलाई लिनू आणि पुरुषोत्ता मुनसाकें चाहा बन्नवो छेत्रा बन्नेगो द्रिश्चे परपण्च जगत परपण्च जगत परपण्च लाई नलिनू किन्हेकि यो बिखव एस्तो अन्वब आमिलाई उन्च जबा आम्रों शारीर मृत्तुको शायामा जानन लाग्चे मृत्तुको अच्छान मां मरने अच्छान मां जगा आमी एक दिन पुक्छाउं कि मैं सारीर को ज़न मां लियेको नाले एक दिन तो मृत्तुको अच्छान मां सैय्यामां आमीते पुँख्झों पुख्झों, चन्चारकामा है सब्य, वाले कोई बत्चा होनला, कोई उउभा उला, कोई की अउला, सब्य, एक दिन, एक समाय, मृत्य रोफ सैय्यामा आमी पुख्झों, तका वेला चन्सारक आमी सबई, वाले आमी कोई बच्चा होला, कोई उभा होला, कोई की होला, सबई, एक दिन, एक समाय, मृत्युको सईयामा आमी पोगछों, क्यो वेला, आमी लाए कस्तो अनुवाब होंचा, आमी ले एती वेला अनुमान गर्न सब्चों, अर्थात, खित्यमा साचो बद्धी गर्न सबई बंदा कमजोरी पक्षे रहे चा, चैतन्या आत्मा मां आफुबद्धी गर्णू सबी भंदा आमरो पक्षे रही छा यस्तो आमरो अनुवबंच अर्था परमात्मा मां आफुबद्धी गर्णू सबी बंदा उत्तम रही छा शरीर मां आफुबद्धी गर्णू सबी बंदा तुच्छा रही छा इस तो आमरो निरने जबा आमी मृत्तु को सय्या मा जान छाओं। तेती वेला आमी सबसार का आमी सबसार को लागी पायको हुँचु। ते सुषे आमी शुद्र बने रहा मुर्थ्टु सईया लाई श्रीकार गरने की अथवा सबय को एथार्था स्वरुप आत्म चैतन नेलाई अफुद्धि गरे रहा जीवन मुक्त दिया मुक्त भाया रहा बिदूर जहीं भाया रहा वसनुदूर ते आमरूर निढ़े हो बि प्रसंगा आउँचा कवर पांडव को प्रसंग मा आउँचा ग्यानी हो बिदूर वहां ले चित्त संग मिलनु भाया न वहां शाक्षी चैतन ने आत्मा नात्रा रूपले रही रहनु भयो इसकारण बिदूर लाई क्यान वान भनींचा गार्गी लाई मनिशा बनींचा विदूर शी बनींचा कुमारी गार्गी लाई किने की वहां चित्त संग मिलनु भाया न वहां सधाई शाक्षी आत्मा चैतन ने मात्रा रूपले रही रहनु भाव तेसकारण ले ठुल्ठुला सास्त्रिय बहस मा गार्गी कुमारी गार्गी लाई जाज गरन लाई नेडायक भुमी का दिन लाई ठुल्ठुला इस्तरिय यो बहस मा वहां लाई शरी नियुक्त गरें दूर यस्तो प्रसंग अच्छु यज्य बलका आधिको बहस को प्रसंग मा गार्गी लाई नेडायक पुमी का निर्भाः गरन तेते बलाको राजाले नियुक्त गरनु भायकु थियो किने कि वहां चित्त संग कईले मिलनु भायान सक्षी चैतन्य आत्मा अमार रुपले मात्रै शरी छनाई मा रही आलनु भायकु थियो एसरी मैत्रेई आमा एग्या पल्ग को स्त्रेमती मैत्रेई पनी कित्त संग मिलनु भायन सक्षी चैतन्य आत्मा मात्रा रुपले रही रहनु भयो तिसकारण मैत्रेई लाई पनी ग्यानी भनिन्जा तिसकारण ले यो जो भनिय को चक्यका लाई बन्दा संशार का आमी सभई को संशार मां आमी जेजती सभई को एती बेला बाटे नहीं अमर आत्मा रुपले जीबन मुक्त रुपले देह मुक्त रुपले रही रहान संभग होश। इस्तो प्रेणा को लागी महर्शी हरूले, ग्यानी हरूले, मुक्ती शास्त्र हरूले अनियर राई पनी रहानोंच। शासाथ है, इस्तो अवसर पनी शास्त्र है आमलाई दिये को छो कि हामी केवल आत्म चैतन्य मात्र ले रही रहान सकने हुन छों। इस्तो पनी अवसर शास्त्र ले आमलाई दिये को छो। शोरूप परकास उपनिशत्को दसों शिर्षक मां एस्तो बणान छो कि पहेको बस्तु केवल आत्म चैतन्य हो। यो बस्तव मां सोहावत सबैले आपनों चैतन्य परकास रुपले भित्र बाट संधै संधै सबैले साच्यात अनुभकरी रहा को बस्तु हो। केवल ख्याल नगरे रख शरीर भाव संसार भाव मां मुच्छी नगएको हो। तापनी एथार्थमा केवल शाक्षी आत्मा चैतन्य जो जीवन मुक्त अद्या मुक्त हो। क्यों केवल चैतन्य मात्र रुपले सबै को भित्र सधै रही आएको छ। बुद्धी मानी ले पेसलाई महसुष गरे रह अनुभव मां उतारनु हुँछ रह जीवन मुक्त अद्या मुक्त भाई हालनु हुँछ आपनो जीवन मां जो प्रारब्द अनुशार काम कर्म छ। त्यों इजा अस्ती जस्ताई अपना आयू अवदी होदा सम्मा बोली पर्शी सम्मा पनी अपना आयू रहदा सम्मा पनी गरी रहनु हुँछ पर केवल आत्म चैतन्य मात्रा रूपले रहे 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 रहा हुँछ किन्या की आत्म चैतन्य मात्रे भायको बस्तु हो यो देखी भायक अरुप कहीं के ही छाई न जो जो आत्म चैतन्य अनुभव हो जो शिव सोरुप हो जो परमात्मा सोरुप हो जो परमात्मा हो जो परब्रह्मा हो जो केवल अनुभव रुपले सबय को भित्र केवल सुध्ध रुपले रहन दे आई रहे को छ़़ एस मा कल्पितुन संसार एस तो केवल अनुभव मा कल् भाग रुप संसार, तनागुड रुप संसार रजगून रुप संसार, सत्य गुण रुप संसार, यो यो इसारा कल्पित हुन। जबजबब हन्छन तब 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 ती तीपनी परकाशित पही राकेक होंचा ये सकारण ले आत्मचैतनने मात्रा रही रहन्नों होने जसलाई घ्ञानलान बनीचा वहार कुछ थिती कश्त हुन चाव बन्दा खेरी कियो आत्मचैतनने मात्रमा लगातार पैल धारा बत अथत तेल को धारा जहीं, तेल जो दोरी को तेल, खन्यायों बने तेल लगाता जिनिंगेंचे तो थप थप होंदें, तेस्ताई आत्म चाइतन्या रूपले यान्वान पनी तैल धारा बत रही रहनू हुन्छा, जीबन मुक्त तेहा मुक्त रूपले, इने की भाय को बस्तु केवल्स आत्म चाइतन्या मात्रे हो, इस खारनले, आत्म चाइतन्या मात्रले, शदा सरवधा रही राना सबयलाई संबख्छा, हर आलत्मा सबयलाई राना संबख्छा, यस्तो द्रिष्टांत मा बुट्टा भरे को आउठी हामी शुबणकार मा लगियो तेलाई बनाऊना अथोआ केई काम परिवर्टन करना लाई बने शुबणकार ले तेसलाई खस्तो शुन हो बने संध्रव मा कती पायलो चत्य द्रिष्टी को मात्रे ले हारे कोँछा जब कि ग्रहाक ले डिजाइन को रूप मा शानो ठुलो डिजाइन दार बुट्टा दार रमरो ननामरो मात्र ले हारे कोँछा ठेक थे श्ताई ज्यान वान ले शारा विश्व देखदा पनी कि ओन आत्मचाहितने मात्र ले भित्र वाठ अनुभफ गरी रहनों उन्च वने अग्यानी को बिहालत होंच अठा एस्तो छेमता आत्मचाइतने रूपले नराइकना देखने अनुभव छेमता नराइकना सनसार को रूपरांकिरिया बाट मत्रे दाइराने होंच जसलाई निच्छिम आउस्था बनेंच ते शेरी उत्तम आउस्था हो आत्मचाइतने मात्रा रूपले चित्तलाई मिठ्या जानेरा आपनो शोरूप में सदाशरवदा रही राखना अला एतिने गार्म हर्यों दस्ति